गुड आप्टरून ओल उल उफ यू, मैं माधुरी, वेलकम करती हूँ आपका एंडिलो क्लासेज में एक बहुत बड़ी इंफोमेशन मिली है हमें, राजस्तान हाई कोट ने दिये कि जो आरजेस की नॉटिफिकेशन थे फॉर्म फिलिंग के लिए जबेंको सीड्स का नॉटिफिकेशन थे पहले ही आ चुका था हमें इंतजारथे तो फॉर्म फिलिंग की डेंट का फॉर्म फिलिंग की डेंट के साथ साथ इगों ने हमें बताया है कि जो प्रिलिंगT nya कन्स का एक्जाम है वो कब तक होँ सकता है क्या पॉसिबिलिटीज है प्रिलिंस के एक्जाम की तो complete information age की रिगार्डिंग क्या आपकी negative marking रहेगी positive रहेगी कैसे रहेगा वह मैं आपको complete बताने वाली हूं क्या syllabus रहेगा क्या पुराने अक्ट आने वाली है नए अक्ट आने वाली है वो भी मैं आपको बताने वाली हूं कब स से आपके form स्टार्ट हो रहे हैं वो भी बताऊंगी तो complete वीडियो आप complete information आपको इस वीडियो मिलेगी तो end तक वीडियो बने रहें आए बात करते हैं कि जिस वेकेंसी के लिए जिस स्टेट के लिए हम preparation कर रहे है जुडिश्री के लिए आर जेस के लिए सबसे पहले तो इसको पूरा नाम क्या है किस पोस्ट के लिए पूरा प्रैंटिस कर दो उसका पूरा नाम है सिवील- सिवील- म्यायदीश मयायदीश अब बात करते हैं कि इसमें आजेस के नॉटिफिकेशन में टोटल पोस्ट कितनी है टोटल पोस्ट है हमारी 222 देखो यह जो हमारा लास्ट एक्जाम 2021 में हुआ था उसके पार 2022, 2023, 2024 तीनवा यर की यह जो वेकैंसी है मिलाके हमारा एक्जाम हो रहा है 9 अप्रेल 2024 जे हमारे फॉर्म की डेट स्टार्ट हो चुकी है जो की रहेगी आठ मई तक पूरा एक महीने का हमारे पास टाइप है फॉर्म फिलिंग के लिए 9 अप्रेल से लेके आठ महीं तक हमारे फॉर्म रहेंगे उसके बार बात करते हैं कि जो यह आजेस को नॉटिफिक एक्जाम फिल कर सकते हों 40 तर अगर कोई स्टूडेंट स्टेश्ट के टिगरी का है औपीसी का है या कोई डाइवोर्स एविमेल है या कोई विद्वाफी मेल उनके लिए 5 यह का एक्स्ट्राइम दे रखा है पाइज रिलेक्सेशन दे रखा है इस पॉर्टी यह जनल का दिगरी अगर कोई कोई अधर दिगरी से भी ढम करते को 45 तर भी उनके मिल कर सकते हैं माः बात करते हैं कि क्या जो यह क subdivेंक्र स्टूडेंट है जो इस यह यह या झाल करम करते हैं यृब यह उस दो दे सकता है येएर Neam ka टीक्व इत वशन रह ईग्वर्स तो वह जो फर स को फिल कर सकते अब बात करते हैं कि यह जो आज्येश्य पी इसे कितनी स्टेज़ेज रहेंगी तो में होता है प्लस इंटव्यू होता है यह जो बात करो है प्रिलिम्स का एक्जाम है यह इसमें वेटेज रहता है questions का 70 और 30 का means जो 70 marks का question आता है वो आता है हमारा law से law से आता है 30 जब marks रहते हैं वो हमारे रहते हैं grammar से Hindi grammar के 15 questions and English grammar के 15 questions total 30 questions यह and 70 questions लोगे मतलब जो हमारा प्रिलिम्स का exam होता है वो 100 marks का होता है इसका जो time period रहता है वो रहता है 2 hours का दो गंडे में आपको यह प्रिलिम्स का exam देना अब एक interesting thing कि यह जो प्रिलिम्स का exam है बाते जो marks होते हैं जो फाइनल परिट हमारी बनती है वो मेंस और इंटर्व्यू से मिलके ही बनती है ठीक है तो जो हमारा प्रिलिंस का एक्जाम है वो रहता है 70 प्लस 30 को 100 questions रहते हैं 70 लॉके 30 में रहते हैं हमारे ग्राम माल के अब बात करते हैं कि जो इन्होंने हमें प्रिल्णस के लिए डेट बफा लिए है घ्जाम कब तक हो सकता है तो इन्हों ने पॉसिपन चीपन बता है कि एक होता है हमारा language का, ठीक है, अब low में भी हमारे दो paper होते हैं, एक होता है civil का, एक होता है criminal, एक होता है civil का, एक होता है criminal का, language में भी हमारे दो paper रहते हैं, एक रहता है हिंदी ऐसे का, एक रहता है English ऐसे का, एक रहता है हिंदी ऐसे का, एक रहता है English ऐसे का, एक रहता है English ऐ तो weडियो के end में हें आपको complete law के स्लेबर दे है क्रिमिनल परे कोन सी इंगेशन है इंगी आसा ही नियुह दिन की हमारे यह हुअ हमारे आठे है इनके जो मार्क्ष रहते हैं कई सीविल इंगले मांक्स का क्रिमिनला अठेberger मांक्स का इनका time period रहता है 3 hours का, इनका time period भी रहता है 3 hours का, हिंदी ऐसे का हमारा marks रहता है 50 का, इंग्लिष ऐसे भी हमारा रहता है 50 marks का, इसका time period रहता है 2 गंटी का, हिंदी ऐसे का 2 गंटे का exam होता है, इंग्लिष ऐसे का 2 गंटे का exam होता है, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग रहेगी या नहीं देखो RGS में इससे पहले हमारी नेगेटिव मार्किंग नहीं थी और जो अभी हमें information दी गई है उसमें भी हमें यहीं बता है कि कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी इसका आप सारे questions attempt कीजिए कोई भी question हमें छोड़ना नहीं कोई question नहीं भी आता तो भी तुपका मारो और complete question को करो और जो हमारा प्रेलिंस का एक्जाम रहेगा वो रहता है objective type में रहता है हमारे पास चार option होते हैं उसमें से एक हमें select करना होता है और हमें OMR sheet फिल करने पड़ती है जिसमें से उसकी जो नीचे कार्बन कोपी होती है वो भी हम अपने साथ लेके आ सकते हैं तो अब जब भी अगर आप प्रेक्टिस स्टार्ट कर रहे हो प्रेलिंस के question कर रहे हो तो आप OMR sheet में करने की कोशिश करो क्योंकि अगर आप exam देने जो तो आप इस OMR sheet की वज़े से आप अपना time list ना कर सकें उसके बाद अब हम बात करते हैं हमारे स्लेबस के regarding कि हमारे प्रिलिंस और मेंस में लोग का क्या स्लेबस रहेगा देखो जो सबसे बड़ा डाउट था ना वो यह था कि मैडम हमारे पुराने लोजाएंगी या नए लोजाएंगी सबसे बड़ा डाउट यह था स्टूनें आपके पुराने एक्स ही आहिं अब मैं आको जो स्लेबस है से कि और क्रिमनल दोनों डिवाइत करके बता रहें यह जो डिवाइ units में मैं ने आपको बताएं हमारे दो जोो के बीडम होते है बात कर है सिविल देख सिविल में हमारा आता है सीपीसी सीपीसी जो 1908 का पड़ते हैं प्लस कॉंस्तिट॥िविशन कॉंट्रेक्ट एविडेन्स एससार एडन हमारा रहता है लेटेशन बैन रहता है थीपी इंटर्पिटेशन और हमारा रहता है राजस्तान रेंट कंट्रोल एक्ट यह तो हमारा रहता है सिविल का जो मैंने आपको बताया था कि में जो सिविल होता है सब्सक्राइब करते हैं क्रिमिनल का CRPC आता है IPC आता है एविडेन्स आता है जेजे आता है एक ही चेटर आता है हमारे राजस्थान ने चप्तर नुबर 17 को सब्सक्राइब की चैनल को सब्सक्राइब करते हैं नियुकस्य चैनल में तरह चैनल आнейक मतार्या क्णों नश्लाइब को आए ये हेंनबी इस इए ये हमारे एटीन सब्जेक्स है एक दो तीन चाहरा पाँछे तो यह वरही स्लेबस है जो लास्ट वाराट तूजड़ नहीं किये तो यह हमको कवर करने होते हैं जब आप प्रिलिम्स की तईयारी करते हैं तो ये सारे सब्जेक्ट्स जो cover होते हैं ये हमारा आता है इन सब्जेक्ट्स में से 70 questions करते हैं, जो case laws आते हैं वो case laws, कोई भी idea नहीं लगा पाता कि कहां से case laws आने वाले हैं, तो अगर आप तयारी दीरे दीरे कर रहे थे, तो अप Thank you so much!